हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Delicious Food Kitchen में। तो बहुत दिनों बाद मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ, बट बहुत ही टेस्टी सी chocolate की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसके अंदर हम खूब सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे जो कि बच्चों को भी पसंद आएगा। तो यहाँ पे मैंने काजू और बादाम लिया है। काजू को दो पार्ट में कट कर रही हूँ और जो बादाम को हम फोर पार्ट्स में कट करेंगे। आप चाहें तो आप काजू और बादाम को हल्का सा कोर्सली ग्राइंड भी कर सकते हैं, बट आप इन्हें ऐसे थोड़े से बड़े पीसेस में कट करेंगे तो भी ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है घी। घी में मैंने काजू और बादाम को डाल के हल्का सा इसको रोस्ट कर लेंगे। घी में रोस्ट करने की वजह से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको बहुत ज़्यादा नहीं हम रोस्ट करेंगे, देखिए बहुत हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक ही हम इसको रोस्ट करेंगे। तो बस यहाँ पे इसको हम निकाल लेते हैं। जो काजू और बादाम है वो बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो गया। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ डार्क chocolate, तो कंपाउंड डार्क chocolate है। तो बस इसको हम ऐसे हल्के हल्के पीसेस में कट कर देंगे। इसको मैंने फ्रिज में नहीं रखा था, ये बाहर ही रखा हुआ था। तो पूरे chocolate को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और इसको हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने सिर्फ काजू बादाम लिया है, आप चाहें तो और भी ड्राई फ्रूट्स उसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे अखरोट हुआ, किशमिश हुआ, पिस्ता हुआ। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन में पानी उबलने के लिए रख दिया था। जब पानी उबल रहा था उसी के ऊपर जो हमने chocolate वाला बॉल था उसको रख देंगे। डबल बॉयलर मेथड है ये। इस मेथड से यहाँ पे हमने chocolate को मेल्ट कर लिया है। और ये जो ऐसे प्लास्टिक के स्पून हर डिब्बे के साथ मिलते हैं, उसमें मैं यहाँ पे थोड़े से जेम्स और वाइट chocolate डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़े थोड़े से जो फ्राइड नट्स हैं उनको ऐड करने के बाद इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारी मेल्टेड chocolate है उसको हम ऐड कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे देखिए सेम इसी मेथड से बहुत थोड़ा थोड़ा chocolate लगता है, पूरी एक पीस chocolate बन के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे हमने सारे स्पून्स में ऐड कर दिया chocolate, उसको साइड में रख दिया। और यहाँ पे जो हम क्यूब जो आइस जमाने के लिए जो ट्रे यूज़ करते हैं उसमें मैंने क्या किया, सारे जो ड्राई फ्रूट्स थे उनको ऐड कर दिया। और उसके बाद फिर उसके ऊपर chocolate को फिल करके, मेल्टेड chocolate को फिल करके ऐसे टैप कर देंगे ताकि जो chocolate है बिल्कुल अच्छे से अंदर फिल हो जाए। एक घंटे के लिए साइड में रख देंगे। यहाँ पे देखिए जो सारी chocolates थी वो बिल्कुल अच्छे से जम गई है और ये बहुत ही आसानी से निकल जाती है। बस हल्का सा उल्टा करके टैप करेंगे और ये आराम से बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने हल्के हल्के जो वाइट chocolate थी उससे ऐसे फेसेस जैसा बना दिया है। और इस ट्रे को भी आप ऐसे उल्टा करेंगे ना तो ये आराम से बाहर निकल आएंगे। तो खाइए पीजिए, मस्त रहिए। Thanks for watching.